अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज की बड़ी यूनिक सी वीडियो आ गई है, इसका नाम है Meethi tikkiyan या इनको कूंडे भी कहते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं और बाकी बातें साथ साथ करते रहेंगे। अच्छा, आज की रेसिपी के लिए हम ले रहे हैं आधा कप मैदा, आधा कप सूजी और आधा कप ही चीनी का। जितनी जितनी हमने क्वांटिटी एक चीज़ की लेनी है उतनी ही दोनों चीज़ों की बाकी लेनी है। तो पिसी हुई चीनी हम इसमें इस्तेमाल करेंगे ताकि उसके कोई ग्रेन्यूल्स ना हो और अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। और आप लोग, मैं वैसे हाफ़ से थोड़ी सी कम ही चीनी ले रही हूँ क्योंकि मैं थोड़ी कम चीनी पसंद करती हूँ। तो बराबर की चीनी लेंगे तो थोड़ी सी निकलती भी होगी, थोड़ी सी तेज़ होगी। बस वैसे ही इसकी मिकदार बराबर है। ये मैं आपको सिर्फ दिखाने के लिए कम कम क्वांटिटी में दिखा रही हूँ। वैसे आप जितनी भी ज़्यादा बनानी चाहें और आप इस क्वांटिटी को डबल करते जाएं। अगर आपने वन कप मैदा लिया है तो वन कप सूजी, वन कप ही चीनी लेंगे। इस तरह से आप इसको डबल करते जाएं। और ये देखें, मैंने तीनों चीज़ें मिक्स कर ली। इसमें डाला ज़रा सा ऑयल, ज़रा सा ऑयल डाल के अब इसको हम थोड़ा सा ऑयल लगा के थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। इस तरह से अच्छी तरह हाथों से आ, करने के बाद इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे और फिर इसको हम लोग दूध से गूंद लेंगे। बस ज़्यादा फ्रिज का ठंडा दूध ना हो, नॉर्मल दूध हो जो टेम्परेचर पे मिल्क होता है, नॉर्मल टेम्परेचर वाला, उसको लेकर हम उसके साथ इस आटे को गूंद लेंगे। आटा आपने इस तरह गूंदना है कि ना ज़्यादा सख्त हो और ना ही ज़्यादा नरम हो। जिस तरह हम लोग आम तौर पर रोटी बनाते हुए आटा गूंदते हैं उससे थोड़ा सा सख्त होना चाहिए बस। अच्छा, आटा गूंदने के बाद हम इसको 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे और उसके बाद हम टिक्कियाँ बना लेंगे। बस ये बहुत ही आसान तरीका मैं बता रही हूँ। आप लोगों ने और वीडियोस देखी होंगी, उसमें ये होता है कि आपने तकरीबन एक दो घंटा आटा गूंद के छोड़ देना है, उसके बाद इसको पहले घी लगा के छोड़ना है, यानी काफ़ी मुश्किल तरीके बताए जाते हैं। आप ये देखिएगा, टिक्कियाँ भी इतनी नरम बनेंगी और इतनी ही मज़ेदार बनेंगी। ये इस तरह का आटा गूंद के बस आप इसको 10 मिनट के लिए रख दें बस। उसके बाद जी ये देखें, मैं पेड़ा बना रही हूँ उसका, थोड़ा सा मैदा डस्ट करके और ये पेड़ा बना के आपने इसको बेल लेना है। ज़्यादा ना ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा पतला। अगर आप बहुत पतला कर लेंगे तो फिर आप जब ऑयल में डालेंगे तो ये पापड़ बन जाएंगे, और अगर आप बहुत ज़्यादा मोटा कर लेंगे तो अंदर से कच्ची रह जाएंगी। इसलिए बस नॉर्मल, ये आप अपने अंदाज़े के मुताबिक देख लीजिएगा कि नॉर्मल साइज़ इसका रख के बेलने के बाद। और इसको राउंड शेप में कट कर लीजिएगा, किसी भी कटर की मदद से या लिड की मदद से राउंड शेप में कट कर ले। और ये क्योंकि आप लोगों को पता ही होगा कि ख़ास तौर पर रजब में बनाई जाती है टिक्कियाँ वगैरह, कूंडे वगैरह, तो ये रजब का महीना चल रहा है, आपने ट्राई ज़रूर करना है। और साथ साथ लाइक एंड कमेंट भी कर दीजिएगा क्योंकि इतनी मेहनत सिर्फ आप लोगों के लिए की जाती है।
फिर से सस्ती रेसिपी मैं लेकर आ गई हूँ। तो अप्रिशिएट ज़रूर किया करें और शेयर किया करें ज़्यादा से ज़्यादा ताकि सब लोग इससे फ़ायदा उठा सकें। ये मैं ख़ुद ट्राई कर रही हूँ, बना के दिखा रही हूँ तो कोई ऐसा नहीं है कि मैं कोई मतलब आप लोगों को इस तरह की चीज़ बता रही हूँ कि जो बन के अच्छी ना लगे। ये ख़ुद मैं बना, मैंने बनाई हैं तो बहुत ही मज़ेदार बनती हैं और बहुत इजी सी रेसिपी है यानी कि। हमारे बड़े बुज़ुर्ग वगैरह बनाया करते थे तो वो तो पूरी पूरी रात इस आटे को रखा करते थे और उसके बाद फिर वो टिक्कियाँ बना करती थीं, इस तरह से होता था। अगेन मैं आप सबके लिए आसान सी तरकीब लेके आई हूँ। ये देखिए जी, माशाल्लाह कितनी अच्छी टिक्कियाँ बनी हैं। चाय के साथ सर्व कीजिए। मैं आप सबके फ़ीडबैक का इंतज़ार करूँगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।